एक बार एक जंगल में बहुत छोटे प्रजाती के लोग जंगल के रानी के साथ रहते थे और रानी पूरे जंगल की रच्छा करती थी एक दिन जंगल की रानी हरे भरे पत्तों पर सवार होकर जंगल के लिए एक नए फूल की कली को चुलने जाती हैं ताकि रानी अपनी सक्तियां उस कली में डाल सके जिससे जंगल हमेशा हरा बरा रहे। रानी के तलाब में उतरते ही वहाँ के सारे फूल अपने आप खिलने लगते हैं। उसके बाद रानी एक फूल की कली को चुल लेती हैं। वहीं सैनी अपने चीडिया के साथ रानी की सुरच्छा कर रहे होते हैं। तभी वहाँ पर जिंगूर रानी पर हमला करके इन से कली छिनने आ जाते हैं। क्यूंकि ये कीडे मिलकर जंगल को तबाह करना चाते हैं। रानी कली को लेकर भागने लगती हैं। और सायनिक इन कीडों को रोपने लगते हैं, दूसरी ओर कीडे रानी को चारोड से घेर लेते हैं, तभी रानी इन कीडों को मार कर फूलो और पत्तों के उपर से भागने लगती हैं, तभी रानी को हवा में एक तीर लग जाता है, जिससे रानी नीचे गिरने लगती हैं, वह रानी को नीचे गिरते हुए देख लेती है तभी रानी अपनी सक्तियां इस कली में डाल कर इसे लड़की को दे देती है